पूत बिमार पितानू कमरे विच बंद करके विदेश चला गया। ज़द छे महिने बाद वापिस आया। ता कर विच उसने जो देखिया। उस नाल उस दे रोंगते खड़े हो गए। मनोहर जी अपने परिवार दे नाल आगरा विच रहा कर दे हन। वैसे ताउ पहला उत्तर परदेश दे एक छोटे जहे पिंड दे निवासी सी। पर हुन आगरा विच आके बस गए सी। उना दे परिवार विच एक पुत संजीव अते नूमोना है। उना दी पतनी दा स्वर बोत पहला हो चुका सी। जड संजीव चार साल दा सी उदो उना दी पतनी दा स्वर गवास हो गया। उ दूसरी वर माँ बनने वाली सी। गर्ब अवस्ता दे दुरान ही उना दी मौत हो गयी। अते नाल ही उना दा जनमा बच्चत वी पेट विच मार गया। उना दा अन् पने इक लोत्ते पुत्त अते अपनी बुड़ी मा दे नाल बड़ी मुश्किल नाल जीवन बतीत करन लगे। पर चंगे नाल चल रहा सी, पर कमी सी ता बस उना दी पतनी दी, उना दा पुत्त दिन रात मा दे लई रोया करदा, बुड़ी दादी उस बच्चे नो बहुत प्यार करदी, पर इक दिन उना ने अपने पुत्त मनोहर नो किहा, पुत्त मैं किन्ने दिन तक जिन्दा इस बच्चे नो मा दी जुरूरत होवेगी, तू दुज्जा व्या क्यों नहीं कर लेंदा, अपनी मा दी गल हर वार मनोहर जी टाल देया कर दे, अरे मा तुसी फालतु विच्च परेशान हुंदी हो, तुसी हो ना तुसी कित्थे जाने वली हो, तुसी हो ना सड़ी इख़ाल करने दे लई, अरे मा मैं हां संजीव है, तुसी हो सड़ा परिवार पूरा ही ता है, दरसल मनोहर जी अपनी मा दे हुंदे होए, किसी चीज दी कमी महसूस नहीं कर रहे सी, पर पगवान नो कुझ हो रही मंजूर सी, एक दिन उना दी मानू हार्ट टेक आउंदा है, अते उना दी मोत हो जांदी है, उन ता मनोहर जी इकले पै चुके सी, सिर्फ उना दा पूत अते उह इकले उसकार विच रहा कर दे, वैसे ता उह तिन पाई सी, पर तिनों अलग लग अपनी पतनिया दे नाल रहन दे सी, उना दे कर दा बटवारा हो चुका सी, उना दे हिस्से विच उना दी मा सी, अते उह मा वी अज चल बसी, उना दी पतनिता पहला ही उना दा साथ चड़ चुकी सी, बच्चे दा पलन पोशन करना उना दे लई बोट मुश्किल हो रहा सी, रोज अपने बच्चे नू स्कूल चड़ के उह इद्धर उद्धर चिठिया हान अते अपने बच्चे दे नाल समय बिताउंदे, पगवान दी किरपा नाल उना दे गौंडी वी द्यालू सुबा दे सी, अते उना दे ना रहने पर उना दे बच्चे दी देखपाल कर देया कर दे, पर वद दे दिना दे नाल मुश्किला वी वद रही सी, इक दिन उना पाई पाबी ने उना नू व्या करने दा सुजाव दिता जिस चीज दे लई मनोहर जी हमेशा मना कर दे सी पर अज ओही चीज उना नू ठीक लग रही सी उना ने सोचिया की किने दिना तक मैं संजीव नू इकला काम पर छट के जान्दा रहूंगा उस दी देख पाल करने दे लई इक मा दी जरूरत होवेगी ऐसे विचस जीव नू पाल पोस नहीं सकदा उसनू चंगी परवरिश नहीं दे सकदा उस दे जीवन दे नाल मैं खिलवाड कर रहा हां इसोच के मनोहर जी ने अपने पाई नू कोई चंगी जही कुडी देखने दे लई किया उना दे पाई ने वी उना दे कहे उनसार अपनी समझ नाल इक चंगी कुडी देख लई अते गिहा की मनोहर जाके उस कुडी नू देख लै अते रिष्टा पका कर लै पर जिस दिन ओ कुडी देखन जाने वाले सी उसी दिन अचानक नाल उना ने खबार वीच खबर पड़ लई उस विच लिखया सी की एक बार जिस दी पतनी मार गई सी उसने दुझ्या व्याँ किता दुझ्ये व्याँ दे दोरान उस दी पतनी था उस दे नाल चंगे नाल रहें दी सी बच्चे नू वी प्यार वी कर दी सी पर यी सब उसदा दिखावा सी होली होली उसदा असली रंग सामने आउन लगा उसने अपने पती दे ना रहने पर उना तिन्ना बच्चे पर अत्याचार करना शुरू कर दिता होली होली करके उसने इक इक करके दो बच्चया नो कुट कुट के मार दिता आते बच्चया तीसरा बच्चया जो की सब तो वड़ा सी उस दे उपर उसने बाकी दे दो बच्चया नो मारने दा अरोप लगाया अते विचारे उस डरे सह में बच्चे ने वी उस गल नू मन लिया, अते उसनू जेल हो गई, अते बस इस समय बालसुदार कर विच है, इखबर पढ़ के मनोहर जी दे रोंग्टे खड़े हो गई, उनने तुरंत ही व्याना करने दा फैंसला कीता, ओ ता अंदर तो डर गई, क्योंकि ओ अपनी जान तो वी प्यारी पत्नी नू खो चुके सी, उन बच्चे उनना दा पुत, उन उसनू गवाना नहीं चाउंदे, इक ममता मै मा दी तरा उनना दा दिल पिंगलन लगा, उननने अपना व्याना करने दा फैंसला कीता, उनना दा आगरा विच हुन्दा है, अते उननने अपने पुराने कारणू जो की पिंड विच सी, उसनू वेच के आगरा चले जान दे हन, अपने पुत दे नाल आगरा विच गुजर बसर करन लगदे हन, होली होली करके उनना दा बच्चा वी वड़ा होन लगदा है, संजीव हो जन्दा है, पड़ लिक के ओ वी नोकरी करन लगदा है, अते उसनू अपने दफ्तर दी इक मोना नाम दी कुडी नाल प्यार हो जन्दा है, उसने इगल अपने पिता नू धसी, मनोहर जी वी इस दे लही राजी हो गए, कि उना दे बच्चे नू पुरी दुनिया दी खुश रहे, होन मनोहर जी ने अपने पुत दा व्याग कर दिता, होन उना दे कार विटकार उना दी नू मोना आ चुकी सी, दरासल मोना मोडरन जमने दी सी, थोड़ी जही ना नुकर करने वाली सी, अते हर गल पर किच किच करया कर दी सी, पर संजीव नू ओ बहुत प्यार सी, होन संजीव उसनू बहुत प्यार कर दा सी, इस तरह दिन गुजरन लगे, मनोहर जी नू इस विच कोई दिक्कत नहीं सी, इस सोच दे सी की चलो बच्ची है, कोई गल नहीं, जद तक मेरे हाथ पैर चल रहे हन, जद तक मैं खुद नाल अपना काम कार साकदा हा, रही ग जद नू दिता, उस दा खुद दा जीवन है, उसनू जीवें जीना है, उस जी सक दी है, उना ने इनना तक छट दिता सी, इक तरह नाल कहलिता जावेता, उना दा परिवार एक खुश हाल जीवन जी रहा सी, कर विच किसी वी परकार दा कलेश वी नहीं सी, पर एक दिन कार दी खुशियानू किसी दी नजर लग जान्दी है। शायद एही होया सी। उना दी खुशियानू वी नजर लग चुकी सी। होने दे लई बाधरूम विच गए। अचानक नाल उना दा पैर बाधरूम दे फर्श पर पए साबंदी टिकी पर जा पया। अते ओफिसल के गिर गए। अते तुरंत ही बेहोश हो जान्दे हन। इस गल दा पता जद संजीव आते मोना नू लग दा है तां दोना ने उना नू जल्दी नाल चुक के होस्पिटल विच परती करवाया। दो दिन तक ओ बेहोश रहे। तीजे दिन जद उना नू होश आया थां पता चल्या की उना दा इक हत इक पैर अते इक तरफ दे चेहरे पर लगवा मार गया है। उना दे मूँ तो हुन अवाज वी नहीं निकल पा रही सी। ओ कुछ बोल वी नहीं पा रहे सी। अपना इक हत अते पैर चुकने विच असमर्थ सी। इदेख के उना दी अखा तो हंजू वेन लगदे हन। पहला ता संजीव ने उना नूं दिला सादिता पिता जी तुसी ना रोवो असी है ना तो असी तो अड़ी सेवा करांगे। पर इदेः ना जद किसी न कुछ जानदा है। ता आदमी एक दिन, दो दिन, तिन दिन, चार दिन उस दी सेवा करता है। फिर ओह व्यक्ति उस तो बोर हून लगदा है। उस तो कीन करन लगदा है। बोट कट ऐसे लोग हून दे हन जो नीसवार्थ पावनाल मर्दे दम तक सेवा कर दे हन। हून उस पुत ने ता वादा कर लिया पर हून निबाये जदना मनोहर जी नू उना दे कर लियाया जन्दा है। हून होली होली दो चार दिन बीत जन्दे हन। उना दी नू आते पुत मिल के सेवा कर दे हन। होली होली नू दा मन उना दी सेवा तो उठन लगा। ओ वार वार उना दी मैल साफ कर दे कर दे तांगा चुकी सी। उना नू देखके ही उस नू उल्टी आउन लग दी सी। उना तो दूर पज्जन लग दी सी। होली होली मोना ने सोहरे दी सेवा करना बांद कर दिता अते सारी जिम्मेवारी अपने नोकर नू दे दिती। नोकर वी ता नोकर ही है क्या कर दा जिनना उस नू समय मिल दा उनने समय विच उना दी सेवा कर दा फिर अपने दुज्जे कमा विच लाग जान दा। दूसरा कम भी नहीं करदा, ता मौन ना उस नू चिड़के उस नू दिन पर सुनाया करदी, आते शाम नू संजीव कर आउंदा ता उस दा जीन दुबर करदी, उस नू गल्ला सुनाके तानने मार दी सी, आते वार वार तेरा बाप तेरा बाप कह के संबोधन करदी, अपनी पतनी दी गल्दा नाड संजीव वी तांग आ चुका सी ओ वी अपने पिता दी सेवा करके उना दी मैल मुत्तर साफ करके परिशान हो चुका सी मनोहर जी नू अपनी हालत पर रोना आ रहा सी उना ने सोच्या सी की मेरे पुत नू मेरी सेवा करनगे पर हुंदा कुझ हो रहे हून ता पुत नू नू मनोहर जी बोज लगण लगे सी इक कच्रे दे बराबर लगण लगे सी ओ कच्रा जो दिन प्रती दिन होर बदबू करन लगदा है जिसनू लोक जल्दी तो जल्दी कर तों बाहर सुटना जाँ देहन ओ बापल हुन उना दी नजर विच इक कचरा मतर रह गया सी इक दिन मोना दा जनम दिन सी बहुत तूम ताम नाल मनाया जा रहा सी मनोहर जी इक पासे वीलचेर उपर बैठा सी ता अचानक उसनू जोर नाल प्रेशर बन गया ओ हिल के किसी नू दास वी नहीं सी सकदा उस दे चेहरे नू वी पड़न दा किसे कोल समा नहीं सी पार्टी वीच डीजे वाज रहा सी ते साब खुशी नाल नाच रहे सन मनोहर जी तो प्रेशर कंट्रोल नहीं होया ते उसने उत्थे ही कपड़े खराब कर दिते जदो मल मुतर दी बदबू आउन लगी ता लोग सोचन की इह कित्थों आ रही है उदो मुन्ना ने अपने सोरे वाल देख्या उस दा सोरा बहुत ही तरसन योग हालत विच अखा नीव्या करके रोई जा रहा सी पर मुन्ना नू इस सब देखके तरस आउन दी बजाए उस ते बहुत गुसा आया उसने अपने सोरे दे खिच के इक चिपेड जड़ दिती मुन्ना ने अपने नोकर नू अवाज मारी ते सारी गंदगी साफ करनू किया ते फूफू कर दे होए वापस आ गई सारा गुसा अपने पती संजीव ते कट दी होई उसनू बुरा पला कैन लगी की हद हो गई इनने महमाना दे विच बेजती हो गई उन ता खुशिया मु मुश्किल हो गई आहन इस बुड़े दी गंदगी दिन रात देखनी पैंदी है है हैरानी दी गल ही सी की उस दे बेटे नो वी अपने प्यो ते तरस नहीं आया हून पुतर वी प्यो नाल दूर विहार करन लगा विचारा नो कर ही मनोहर जी नू साफ कर दा उसनू तो ते क पड़े पवाऊंदा ते वीलचेर वी साफ करके उस दे तकल्यांदा उस दे तेल दी मालिश करदा ते खाना वी खवाऊंदा उस दे अपने पुत तो ता नोकर चंगा सी जो की मनोहर जी दी सेवा ता कर रहा सी पामे उसनू इस कम दे पैसे ही मिल रहे सन ओ ता विचारा ग पर जिस बापने एक पुत्तर नो पूरी जिन्दगी दित्ती होवे उसनू हर सुख दिता होवे उस दी हर इच्छा पूरी कित्ती होवे उस दे अग्गे पिछे मा बान के परच्छामे वांग रहा होवे उसने अपनी जिन्दगी वालतां देख्या ही नहीं पूरी किसे तरह रात बीट गई पर अगली सवेर दा मोहल वी ठीक नहीं हुंदा कर विच नू ने हर पास सोग फिलाया होयाज है जिमे कोई मर गया होवे तिन चार दिन इस तरह ही चालदा रहा है फिर संजीव नू एक दिन विदेश तों पत्तर आुंदा है विदेश विच उसनू एक चंगी कंपणी विच नोकरी मिल गई जिस देलई उसने बहुत पहला अपलाई कित्ता होया सी उस दी खुशी दा हुन कोई टिकाना नहीं सी उन ता उस दी पत्नी वी बहुत खुश सी की चलो किसे तरह इस बुड़े तो पिच्छा ता छुटू उन दोनों ही त्यारी करन लगगे वीजा आ गया कार विच मेन मेन समान इक कमरे विच समेट के जिंदरा लगा दित्ता ते चाबी अपने कोड राख के नोकर नों पिता दे कमरे दी चाबी दे के ई कैके चला गया की तू त्यान रखी मैं तेरे अकाउंट वीच पैसे पांदा रहूंगा पापा दी देखपाल करदा रही संजीव अपनी सारी जिम्मेवारी नोकर ते सिट के अपनी पतनी ते कीम्ती समान नाल खुशी खुशी विदे चला गया उनकार विच मनोहर जी ते उस दा नोकर ही रह गय सन नोकर इक चंगे कम वाले दी तरा अपने मालक दी सेवा करन विच लगा रहंदा मनोहर जी नोवी सिरफ उसे नाल ही खुशी मिल दी सी एक दिन मनोहर जी दी दवाई दा जदो टाइम होया ता नोकर ने रसोई विच देख्या की आटा खतम हो चुक्या है रोटी बना उन लेई आटा नहीं सी ते रोटी खान तो बिना दवाई नहीं सी खा दी जा सक दी नोकर ने सोचया की चलो कोई गल नहीं बजार जाके आटा ले आउंदा हां जदो आटा ते होड समान खरीद के वापस आ रहा सी तां एक बेकाबु होई कार उस विच आ के वजजी टकर इन्हीं जबरदस्त सी की ओ बहुत दूर जाड गया हस्पताल पर ती करवाया गया पर डाक्टर ने किया की सट बहुत कहरी है जिजदी वज़ा करके एक कॉमा विच चला गया है विचारे मनोवर जीदा एकको एक सहारा ओही नोकर सी बजार जान्दे समें नोकर मनोवर जीदे कमरे नू बांध करके जिन्दा लगा गया सी चोरी ना हो जावे ते उसने जिंदरा लगा के चाबी अपने कोल राख लई विचारे मनोवर जीदे पुखे प्यासे कमरे विच तडफन तडफन लगे जिन्नी को आवाज निकल दी सी ओ आवाज मार रहा सी दरवाज्या भी खड़काया पर किसे ने नहीं सुनिया लोका नू उस दिया अवाज्या भी नहीं सुनिया वैसे वी शेहरां विच कोई किसे दे करवल त्यान ही नहीं दिन्दा इस तरह करदे करदे दस दिन हो गए ग्यारमें दिन पुख प्यास दी वजानल तडफ तडफ के विचारे मनोहर जी दी मौत हो गई किसे नू कुझ नहीं सी पता की मनोहर जी ये दुनिया छड़ के जा चुक्या है ते उस दी मौत एनी दर्दनाक होई है मनोहर जी नू मरे होई छे महिने हो जान दे हन छे महिने तक उस दी लाश कमरे विची ही बांद रही आंडी गवांडी वी कोई उना दे कर नहीं सी आउंदा ता उस दी सुद्ध बुद किसने लेनी सी उद्धर संजीव ने कई दिन करे फोन कीता नोकर दा फोन वी बांद आ रहा सी फिर उसने वापस आ के साब पता करन दा सोचिया छे महिने बाद जदो उना दा पुत्तर अपने देश वापिस आया ता करे आ के उसनू कुछ अजीब जहा लगा उसनू नोकर भी नहीं दिसया ओ पिता दे कमरे वाल जान लगया ता देख्या की कमरा ता बाहरो बांद है जिंदरा लगा होया है ते अजीब जही बदबो आ रही है उसनू कुछ समझ नहीं आया ता उसने एक पत्थर दा टुकडा लेया ते कमरे दा जिंदरा तोड़ दिता अंदर जाके देख्या ता उस दे हत्ता विचला समान थले ही डिग पया हो खुद वी जमीन ते डिग के दाहडा मार मार के रोन लगया सामने देख्या है की मनोहर जी दी दा मृतक शरीर जो पूरी तरा पिंजर दे रूप विच बदल चुक्या सी वील चेर दे उपर पया सी इस तरा लगदा सी की जमीन मनोहर जी दा पिंजर पिंजर ही अपने पुत्तर दी उडीक कर रहा होवे इस अब वेक के उस दे पुत्तर नो बहुत पश्टावा होया ओ बहुत रोया पर हुन रोन दा की फाइदा सी ज़दो वेला संबालन दा समा सी ता ओ विदेश बैठा सी ओ रोन दा होया कह रहा सी की पिता जी मेरे तो गलती हो गई मैं बहुत वड़ा अपराद किता है मैंनू तो अनू इकले छड़ के नहीं सी जाना चाहिदा मेरी नोकरी ने तो अड़ी जान ले लई लानत है मेरे जहे पुत्तर ते जिसने जिउन्दे जी आपने पिता दी देख पाल नहीं कीती सो मरन उपरांत पश्टाउं दा कोई फाइदा नहीं उदो तक पराण जा चुके हुंदे हन इस तो चंगा है कि जिउन्दे वक्ती नू सुख देओ मान सर्मान देओ उस नू समझो उस दी तकलिफा नू समझो क्योंकि हर मा बाप अपने बच्चे लेए बहुत तकलिफा चालदा है ता नवाजी स्टोरी के में लगी लाइक कमेंट करके जरूर दस्यो जी